मुंबई शहर के नापेंसी रोड इलाके में स्थीत अतलास बिल्डिंग में छट्टे फ्लोर पर मंगलवार सुभा करीब पांच बजे भीशन आग लग गई मुके पर दमकल की नव गाड़िया पहुची इसके बाद करीब 4 घंते की मेनत के बाद आग पर काबू पाया गया बील्डिंग में लगी आग पर काबू पाने के बाद पूरी बील्डिंग को कूलिंग किया गया फिर हार हाथसे में कोई भी गंबी रूप से घायल नहीं हुआ है बील्डिंग में दो महिलाएं उपरी फ्लोर पर फस गई थी जिन्हें सुरक्षित रेस्क्यू किया गया बताया जा रहा है कि शौर्ट सर्किट के वज़ा से आग लगी लेकिन असली वज़ा अभी तक सामने नहीं आई है ये सपश्ट नहीं हुआ है कि आग की वज़ा क्या थी ये तस्वीरे देखिए किस तरह से ये आग लगी हुई है इसके साथ प्राहर टेम्स की सभी खबरे देखने के लिए सब्सक्राइब करें ताकि हर खबर आप तक पहुचे ताज़ा तक खबरों के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और विल आइकॉन दबाना ना भूले अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें